जी अस्सलाम वालेकुम। आज है 20 सितंबर और ये मैंने अखबार आपको जो दिखाया है जसारत का, ये है 19 सितंबर का। अच्छा, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मैं बताऊं, जो लोग CommanderCity में रह रहे हैं या रिहाइश इख्तियार करना चाहते हैं, ये सिर्फ उनके लिए है। और इसके अलावा वो मेरे दोस्त अहबाब कह लें जो मुझसे पूछते हैं कि यार ये लैला मजनू से जंगो जदल का सफ़र जो हुआ ये कैसे हुआ और क्यों हुआ, तो मैं इसको बिल्कुल शुरू से सुनाता हूँ। और इसके अलावा भी कोई अगर इतना टाइम रखता हो, जो मुझे लोग कहते हैं कि भाई इतनी लंबी ना किया करो, आपके पास टाइम नहीं है, आप मत देखें। ये वो बातें होती है कि इंसान रिकॉर्ड करके रख देता है और जब किसी को देखना होता है तो वो देख लेता है। तो ये पहले मैं आपको बताऊं कि एक दौर था कि बिल्कुल जो आशिक और माशूक वाली बात चल रही होती है ना, तो कोई कमांडर साहब की अगर बुराई कर देता था तो हम उसका बिल्कुल गला पकड़ लेते थे और पूरी दुनिया को आवाज़ें लगा लगा के इतने लोगों को मैं CommanderCity में लाया हूँ। <clears throat> और कभी कोई कुछ कह देता था तो मैं बहुत बुरा मान जाता था। तो मैं इसको बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं कि भाई ये कहानी शुरू कहाँ से होती है और फिर एंड कहाँ पे हो रही है, ये हम आपको बताते हैं। और अगर आपने इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लिया तो आपका CommanderCity में आना रहना ये तमाम चीज़ें आसान हो जाएंगी। और जो भी चीज़ आज आप कमांडर साहब में देख रहे हैं, जिस तरह की भी शख्सियत आप देख रहे हैं, आप यकीन जानें जब नया नया इंसान बिल्डर बनता है ना, तो वो आप भी बनेंगे तो इसी तरह के होंगे। बड़े बड़े बिल्डर जब दुनिया में बन जाते हैं और फिर उनसे कोई मिलता है तो लोग कहते हैं यार फलां बिल्डर को देखा कितना अच्छा हो गया। अच्छा, हमें क्योंकि पूरी कहानी पीछे की पता होती है कि एक मूर्ति को तराश खराश के एक बेहतरीन इंसान बनाया जाता है, तो हर बिल्डर कुछ गलतियां करता है, कुछ नेकियां करता है, आहिस्ता आहिस्ता चल रहा होता है। तो मैं ये शुरू कहानी करता हूँ, 2020 की बात है, to the best of my knowledge, जब हमने आर वन फिफ्टी वन ऑफिस हम कराची में ढूंढते फिर रहे थे, हम कराची में ढूंढते फिर रहे थे कि भाई हमें एक प्लॉट मिल जाए और उसके ऊपर हम कंस्ट्रक्शन करवा लें। तो हम मुख्तलिफ जगहों पे जाते थे कि भाई जिसका पोजीशन मिला हुआ हो तो हमें कम अज़ कम प्लॉट मिले, हम उस पर कंस्ट्रक्शन करवाएं। और करते करते मलीर चले गए, न्यू कराची, नॉर्थ कराची, क्योंकि बजट हमने फिर सोचा था कि यार साठ सत्तर लाख के अंदर, 2020 में साठ सत्तर लाख रुपए थे हमारे पास, तो हमने कहा फ्लैट नहीं लेंगे, 120 गज का कोई प्लॉट मिल जाए और प्लॉट लीज होना चाहिए। ये हमारे जहन में उस वक्त बात बैठी हुई थी।
तो हमें कराची में जो ऑप्शंस मिल रहे थे लीज प्लॉट्स के, वो हमें समझ में नहीं आ रहे थे। मतलब जो बिल्कुल मलीर के अंदर थे तो हमें समझ में नहीं आ रहे थे। तो करते कराते किसी ने मशवरा दिया कि यार CommanderCity के ऑफिस चले जाओ, और मैं वहाँ पहुँचा हूँ। तो वहाँ जब मैं पहुँचा हूँ तो वहाँ पे मुझे बताया कि हमारे पास प्लॉट्स तो आज तक हमने पोजेशन नहीं दिए। ये 2020 की बात है। हाँ, हमारे पास एक इस वक्त बंगला आ रहा है और वो बंगला अगर आपको समझ में आए तो आप ले लें। तो मैंने कहा अच्छा मुझे बताओ बंगले की, मतलब मुझे मैप पे बताओ कितने बंगले हैं आपके पास। कहने लगी एक ही बंगला है। तो मैंने कहा एक ही बंगला है तो बताओ यहाँ पर कहाँ है। कहने लगी देखें ये मैप के ऊपर वेस्ट ओपन बंगला है और ये बाउंड्री है, ये बंगला है, ये वेस्ट ओपन पड़ेगा। मैंने कहा इसको बुक कर लो। मैं इस तरह ही Byuing करता हूँ, मतलब मेरा अपना स्टाइल है भाई, आपका अपना स्टाइल है, क्योंकि हम उन बिल्डर्स के डसे हुए थे। और मैं वैसे बताऊं ना कि CommanderCity के अलावा शायद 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 आप डीएचए को माइनस कर दें, आप CommanderCity को माइनस कर दें, आप बहरिया को माइनस कर दें, तो ये जो M9 city jamshoro है, गडाप है, दादू है, जो भी है, कुछ भी है, तो हमने पहले तो मालूम भी करने की कोशिश नहीं की थी, ना उन्होंने बताया था। तो कहने लगे भाई यही एक बंगला है जो आपको अगर चाहिए तो मिल जाएगा। पैसा उस वक्त खुला हमारे पास मौजूद था, बेहतरीन दौर चल रहा था, इमरान खान के दौर में आपको मालूम है बड़ा पैसा, और मुझे 2020 का एग्जैक्टली मालूम भी नहीं कि किसका दौर है, बट हाँ खुला पैसा चल रहा था। तो कहने लगी जी 5 लाख आप एक देंगे और 45,000 आप एक देंगे तो आपको ये बंगला मिल जाएगा। तो हम उस वक्त दोस्त यार इस तरह सोच रहे थे कि यार फार्म हाउस के तौर पे इसको हम रख लेंगे और हफ्ते के हफ्ते चले जाया करेंगे, महीने में एक चक्कर लगा लेंगे। तो हमने उस वक्त उनसे कहा अच्छा हम पहले देख कर आ जाएंगे तो क्या यहाँ पे ये मौजूद रहेगा? कहने लगी नहीं, जो पहले आएगा वो ले लेगा। मैंने कहा यार कार्ड चलता है आपके पास क्या, मैं कोई 20-25 हज़ार रुपये दे दूं? कहने लगी नहीं, बुकिंग जो होगी ना वो 1 लाख रुपए से होगी, 1 लाख रुपए से कम बुकिंग नहीं होगी। तो मैंने कहा ठीक है भाई, फिर चेक चलेगा? कहने लगी हाँ चेक चलेगा। मेरे साथ में एक दोस्त बैठा हुआ था, उसने चेक दिया, हमने वो चेक दिया और फाइल हमारी बनी, हम देखने चले गए। अच्छा वहाँ पहुँचे हैं तो उस वक्त GulMoharCity से रास्ता एक अंदर लोगों ने बता दिया था ये वाला पेट्रोल पंप आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, कर कर आके खैर हम पहुंच गए। और लोगों ने हमें पेट्रोल पंप्स गाइड किए हुए थे, कोई नामों से किसी ने हमें आज तक वहां पहुंचने के लिए गाइड नहीं किया था कि ये, और हमें क्या पता कि यार हाईवे के ऊपर ठट्टा कब आएगा और jamshoro कब आएगा और बदीन कब आएगा और हैदराबाद कब आएगा, वो मतलब बहुत आगे निकल जाता है।
तो हमने जब जाके देखा, हमें उसकी ग्रीनरी जब देखी हमने हमने कहा तो बहुत अच्छी जगह है और यहाँ पे हफ्ते के हफ्ते आ जाया करेंगे। और CommanderCity हकीकत में मैं बताऊँ ना, एक वो बुजुर्ग हजरात के लिए बना है, या तो जो रिटायर्ड लाइफ जी रहे हैं या अभी जिनके बच्चे छोटे होते हैं। तो मेरी ये मेरी थिंकिंग है, आपकी थिंकिंग अलग हो सकती है, कमांडर साहब की थिंकिंग अलग हो सकती है, आपकी अलग हो सकती है, किसी और की अलग हो सकती है। तो हमने ये देखा कि ये तो बहुत अच्छा फार्म हाउस टाइप की जगह है और अभी भी कई लोग आते हैं CommanderCity में जो एक रात गुजारते हैं। हमारे अपने लाइन में, मतलब मैं अगर जहाँ आर वन फिफ्टी वन की लाइन में बताऊँ तो ऐसे कुछ मैंने कई बार देखे लोग कि वो आते हैं, एक रात गुजारते हैं, उनको अच्छा लगता है, मज़ा आता है, वो चले जाते हैं। तो इसका जो टाइटल हमने रखा है वो इसीलिए लैला मजनू की कहानी से जंगो जदल तक। और ये तमाम सिटी ये जो रेजिडेंट्स हैं उनके लिए भी बड़ी बेनिफिशियल साबित होगी, आने वाले वक्तों में लोगों के लिए बेनिफिशियल साबित होगी। अच्छा, इसको इस तरह देखा करें कि मुझे भी उसी सदी में पैदा किया गया जिसमें कमांडर साहब को पैदा किया गया, और कई लोग कांटेक्ट कर रहे हैं मुझसे, तो उन लोगों को भी या वो ले चुके थे प्रॉपर्टी या लेने वाले थे, तो हम सारे एक पूल के अंदर आकर बैठ गए। अच्छा, हमें आज तक जो बिल्डर के साथ जो हमने आज तक जो बिल्डर देखे दुनिया में जितने भी, तो वो ये होते हैं कि भाई बिल्डर की जो मेन रिक्वायरमेंट होती है, जो इनकी भी है डेफिनेटली, जो इन इनकी भी है, इन साहब की भी, कि भाई बिल्डर कहता है जो हम जहाँ से देखते हैं और जहाँ से देखना चाहिए, और ये चीज़ें इंशाल्लाह ये भी समझ जाएंगे एक दिन कि बिल्डर की मेन रिक्वायरमेंट ये होती है कि भाई आप मुझे पैसे दीजिए जो आपने साइन वगैरह किए हैं, और मैं आपको बंगला दूंगा या फ्लैट दूंगा या प्लॉट दूंगा, जो भी आप लेंगे, बट आपकी तरफ से पैसों में कमी नहीं होनी चाहिए, तो मेरी तरफ से कंस्ट्रक्शन में कमी नहीं होगी। और वो जैसे जैसे चीज़ें चलती रहीं, पैसा हमारे पास उस वक्त और भी था, तो हमने सोचा कि यार मिडवे स्कीम एक और उनकी आ गई थी उस वक्त कि हम एक तरफ ये पैसे भर रहे थे आर वन फिफ्टी वन के, तो एक और आर सिक्स थर्टी भी हमने ये सोच के कि भाई ये आ, इसकी पेमेंट भी कर देते हैं। तो उन्होंने कहा मिडवे स्कीम है, इसमें आप ले लें। हमने कहा यार जगह तो हमें डेफिनेटली ग्रीनरी तो मतलब बड़ी मुझे अपील करती है CommanderCity की, क्योंकि लोग कहते हैं आप पहले बड़ी तारीफें करते थे, अब आपने पता नहीं, नहीं पूरी कहानी को सुनेंगे समझेंगे तो आपको समझ में आएगा, अगर आप समझना चाहेंगे वाकई। और वो भी वो लोग जो ओनर्स हैं, ओनर्स मेरी कहानी को समझ पाएंगे। ये जो मतलब किराए पे रहने वाले लोग हैं ना, ये कभी भी मेरी कहानी को कभी अंडरस्टैंड ही नहीं कर सकते। एम्प्लॉय क्या अंडरस्टैंड करेगा जिसकी बेचारे की सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये है, वो पच्चीस तीस हज़ार रुपये के लिए अपनी जान देने पे तुल जाता है, उसको सही गलत का पता नहीं चलता।
तो जो ओनर्स हैं, ये वीडियो मेनली ओनर्स के हवाले से ही आप समझेंगे कि भाई ओनर्स देखेगा या बिल्डर देखेगा या हम देखेंगे। किराएदार के लिए ये वीडियो नहीं है, सिंपल से अल्फाज में। किराएदार इसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। किराएदार तो वो लोग हैं जैसे एक मॉल बनता है तो उस मॉल के अंदर शुरू में बिल्डर लिख के लगा देता है कि भाई पाँच हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये में आप दुकान लीजिए। जैसे ही वो आबादी वहाँ बन जाती है तो वो सबसे पहले जो खुदाफिज कहता है वो अपने उन्हीं लोगों को जिनको पाँच हज़ार दो हज़ार पे बिठाया गया होता है उनको खुदाफिज कह देता है। तो हमने <clears throat> विजिट्स करना शुरू किए। पेमेंट पेमेंट हम जो है इसीलिए कि हमें जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम कहते थे भाई पेमेंट अगले के पास जानी चाहिए, क्योंकि ये तमाम जितनी भी चीज़ें चलती हैं, बिल्डर का जितना कारवां चलता है वो पेमेंट्स पे चलता है कि अगर आप लोग पेमेंट करेंगे तो बिल्डर कामयाब होगा, अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो बिल्डर नाकाम हो जाएगा। बिल्डर उसी को पोजेशन देगा या उसी को हैंडओवर करेगा जिसने पेमेंट क्लियर की हुई होगी, जिसने पेमेंट नहीं की होती है वो नहीं करता। ये हमें पहली बार ऐसा पता चला कि नहीं भाई ये बिल्डर कहता है कि नहीं मैं पोजेशन देने के बाद भी आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस और ये भी बताऊंगा, ये भी बताऊंगा, लिखेंगे क्या, पढ़ेंगे क्या, कैसे रहेंगे, कैसे चलेंगे, कैसे फिरेंगे। तो ये एक पहली बार हमें, और हमने कहा ना ये जो कुछ भी हो रहा है, पहले तो आप इस चीज़ को समझ लें कि मेरा आपका इस सदी में होना ये अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह ताला चाहता तो कमांडर साहब को अगली सदी में पैदा कर सकता था, पीछे पैदा कर सकता था, मुझे इनके बाद पैदा किया जा सकता था, आपको मुझसे पहले पैदा किया जा सकता था। अल्लाह ताला तो कहते हैं ना भाई हो जा तो हो जाती हैं चीज़ें। और यहाँ पर भी एग्जैक्टली इसी तरह चीज़ें चली हैं कि हम कमांडर साहब की मोहब्बत में गिरफ्तार, क्योंकि जब हम काम देखते थे कि भाई एक शख्स ग्रीनरी, क्योंकि ये मतलब अब मुझे पता चलता है कि कितने मतलब बेवकूफ़ होते हैं वो इंसान जो नए नए बिल्डर बन रहे होते हैं, कि उनको कभी आके कोई बताता है कि कमांडर साहब ये यूनियन बनाना चाहता है तो वो यकीन कर लेते हैं कि अच्छा यार यूनियन बनाना चाहता है वो। भाई हम तो चाहेंगे कि आप जिंदगी में आबो हयात पीकर जिंदगी भर यहाँ पर 24 घंटे बिजली दें, क्योंकि वो तो अब हमें पता चला है ना कि जिस शहर के अंदर हम आ गए हैं उसका नाम भी लेना चाहते हैं कि अगर आप ना हो तो यहां पर तो बिजली भी ना मिले। तो आप सोचें कि पहले हम अपने लिए, फिर हम आपके लिए, फिर अपने वालिदैन के लिए, खसूसी तौर पे आपके लिए तो दुआएं करनी पड़ेंगी, क्योंकि आप नहीं होंगे तो यहाँ बिजली नहीं होगी, यहाँ पानी नहीं होगा, यहाँ गैस नहीं होगा। ये कमांडर साहब आपने पहले समझना है। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह आज से दस साल बाद अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे तो जो आपका विजन होगा और जो आपकी ट्रेनिंग, मुख्तलिफ लोग मेरी तरह के पच्चीस तीस लोग ट्रेनिंग करेंगे तो आपको समझ में आएगा और आप एक ऐसे कामयाब बिल्डर बन के सामने आएंगे कि आपसे कोई बात किया करेगा तो वो कहेगा वाह यार वाह। अभी तो आप एक सिचुएशन हैंडलिंग को भी नहीं जानते कि अगर एक बंदा डेढ़ घंटे का सफ़र करके आया है और कराची में आप किसी भी इंसान को मेरे साथ जो मेरी एज का हो उसको मेरे साथ आप रवाना कर दें और वो मेरे साथ आए गेट तक, आप कभी बैठ कर आ जाएं या अपने किसी रिश्तेदार को बता दें, कई रिश्तेदार आपके हैं और हम भी बड़ी इज्जत करते हैं उनकी, आप उन्हें बोले कि इसके साथ डेढ़ घंटे बैठ के बाइक से कराची पहुंच जाओ, यानी कराची से यहाँ पर आ जाओ, और वहाँ गेट के ऊपर जब आपको लोग अंदर ना आने दें तो गाली छोड़े, लोग गोली मार देंगे। उन्हें जब बताया जाएगा कि भाई कार्ड कहाँ बनेगा, तो हम डेढ़ घंटे का सफ़र करके आए हैं। अच्छा, ये कहानी आगे हो जाएगी, ये मैं पहले बता के वापस पीछे जाता हूँ मोहब्बत की कहानियों में कि अगर एक इंसान डेढ़ घंटे का सफ़र करके आएगा और अगला उससे पूछेगा कि रेजिडेंट कार्ड कहाँ है, आपका कोई रिश्तेदार भी आप मेरे साथ रवाना कर दें, वो ज़रूरी नहीं कमांडर साहब का हो, आपका भी हो सकता है, एम्प्लॉइज़ का भी हो सकता है। तो जब वो इंसान बताएगा कि भाई कार्ड बनना कहाँ पर है, तो अगला कहेगा अंदर बनना है, तो अंदर आने दोगे तो कार्ड बनेगा ना, तो नहीं, वो बोलेगा अंदर तो नहीं आने दूंगा आपको। तो डेफिनेटली मैंने तो, मैं कह रहा हूँ ना, वहाँ तो लोग डेढ़ घंटे के बाद अगर ये कहानी मैं कह रहा हूँ, आप तो ऐसे ही लेकर चलें जैसे आप लेके चल रहे हैं, जो आप कहते हैं कि हमारी बायलॉज बड़ी सख्त हैं, क्योंकि बायलॉज का मसला ये है कि चार साल पहले हमने रिहाइश इसलिए भी इख्तियार नहीं की, जब लिखवाया जाता था लिखवाया जाता था कि भाई आप पर एफ आई आर तो नहीं है, कोई क्रिमिनल केसेस तो नहीं है, तो हमने उस वक्त भी येस लिखा था। आप पर जब एफ आई आर हुई तो आपने वो क्लॉज हटा दिया। अपनी ईज देख रहे हैं आप, बस आप ये देख रहे हैं कि लोग आपसे, खासकर वो वाले लोग जो आशिकी कर रहे हैं, आप पैसों के नशे में आपको दिखाई नहीं देता है कि यार उन्हीं का पैसा इस्तेमाल करके मैं यहाँ तक पहुंचा हूं, उसमें डेफिनेटली कुछ लोगों की दुआएं होंगी, कुछ लोगों का पैसा होगा, बट नहीं, वो आपको नहीं दिखता। आपको सिर्फ वो पचास तीस कर्नल दिख जाते हैं कि आपको लगता है पैसा इन्होंने लगाया। नहीं, ऐसा नहीं है, पैसा पूरी दुनिया ने लगाया। तो जो पैसा लगाएगा उसका स्टेक तो आ जाएगा, अच्छा स्टेक आ जाएगा तो वो अंदर भी आएगा। तो हम पहले लोगों के लिए ये बताएं कि आशिकी चलती है, और हम हमारे लाइन में शाह साहब रह रहे थे, चार उनके बंगले हैं, कोई बात करते थे, हम कहते थे नहीं यार शाह साहब बुजुर्गों ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, बिल्डर है सही कर लेगा। तो जो इंसान भी हमारे सामने बुराई करता था, हम उसके सामने दो कसीदे और पढ़ देते थे आपकी शान में, यानी कमांडर साहब की शान में।
और वीडियोस बना बना के डाल देते थे कि भाई thanks to Allah, thanks to commander, बड़ा अच्छा आदमी है, बड़ा अच्छा आदमी है, बड़ा अच्छा आदमी है, कर करा के हम, क्योंकि हम रहते नहीं थे तो हमें कंप्लेंट्स तो बहुत मिलती थी, बट हम हर चीज़ के अगेंस्ट में दो वीडियोस बना के डाल देते थे और उसमें लिख देते थे thanks to Allah, thanks to commander. तो ये हालात चल रहे थे कि लोगों की कंप्लेंट्स बढ़ती जा रही थी। कंप्लेंट्स बता देता हूं किस किस्म की थी। और बस में बैठना हमने बंद कर दिया था, क्योंकि बस में जब हम बैठते थे और कोई कमांडर साहब की बुराई करता था तो हमारा तो खून उबलना शुरू हो जाता था कि जैसे हमारे कोई बाप की बुराई कर रहा हूं ना। तो हमने एक टाइम आया जब हमने कहा कि नहीं यार, बस में बैठ के जाना तो ये इन लोगों के दरमियान बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा। कोई कहता था सौ यूनिट से होता क्या है, सौ यूनिट का फायदा क्या है। हम कहते थे यार सौ यूनिट मिल तो रहे हैं ना कम से कम तुम्हें, अगर सौ यूनिट के अंदर बिल तुम्हारा आ जाए, यार कैसे आएगा बिल, तब भी हम कहते थे एक ऑफर है ले लो। मेडिकल कार्ड पे चार लाख ही तो मिल रहे हैं, हम कहते थे यार मतलब अल्लाह का शुक्र अदा करो, उनका शुक्र अदा करो, चलने दो। यार हमारे दामाद को उस वक्त निकाल दिया जब ईद सर पे थी, हमारे दामाद को निकाल दिया, आप बात कर रहे हैं, सब्र करो यार, कम से कम रखा भी तो उसी ने था ना, सब्र करो। यार हमारे बेटे के साथ मालूम है क्या कर दिया उसने, हमारे बेटे को तीस हजार रुपये सैलरी देता है, दस बातें सुनाता है, आप देखें यहाँ पे क्या हो रहा है, सब्र करो यार, सब्र करो, अच्छा आदमी है, दो कसीदे और पढ़ देते थे। तो एक तरफ इनकी कार्रवाइयां चल रही थी, यानी एम्प्लॉइज तक से जब मैं बैठ के बातचीत करता था तो लोग कहते थे कि यार वजाहत साहब, मैं नहीं बताऊंगा कौन लोग हैं वो, तो वो कहते थे कि यार वजाहत साहब देखें कहाँ पे ऐसा होता है कि कोई बकरे बेच रहा है, कोई गायें बेचना शुरू हो जाते हैं, ये ये कहते हैं पाँच हज़ार भैंसे ले आऊँगा, दूध बेच रहे होते हैं, इंडस्ट्रीज बनाऊंगा, ये करूँगा ये करूँगा। तो ये एम्प्लॉयज़ की बातें होती थी। तो हम कहते थे यार सब्र करो सब्र करो, मतलब कोई विजन होगा, कोई विजन होगा। तो हम भी विजन विजन करते रहते थे और दो कसीदे और पढ़ देते थे। अच्छा, अल्लाह ताला ऊपर एक प्लानिंग हम करते हैं, एक प्लानिंग अल्लाह पाक कर रहा होता है। तो एक तरफ हमारी वीडियोस <coughs> वो ग्रीनरी के हवाले से, अच्छा बाखुदा ये बात हंड्रेड परसेंट सच है कि जब तक लीज नहीं आई थी मुझे नहीं पता था कि मैंने बंगले कहाँ पे लिए हुए। हाँ, इतना मुझे ज़रूर है कि मुझे ऐसा लगता था कि मैं बहरिया वन के बारे में भी कहता था कि यार ये बहरिया वन जो है ये आ, लीज इसलिए नहीं देता कि जिस दिन ये लीज देगा तो वो बहरिया वन के ऊपर भी कराची का नाम ढूंढे नहीं मिलेगा। ये बात मैं लोगों को कहता था, ऐसा मुझे डाउट था, क्योंकि डेफिनेटली लोग सही कहते हैं कि आप पढ़े लिखे आदमी हैं, तो पढ़ा लिखा इंसान पढ़े लिखे लोगों की तरह बिहेव करता है, वो प्रॉब्लम सॉल्व करता है, वो रिजॉल्व करता है, जिस हद तक रिजॉल्व हो सकती हैं चीज़ें उस हद तक करता है।
तो ये एक कहानी जो चल रही थी टोटल ओवरऑल कि वो इंसान बस में बैठना बंद हो जाता है। अच्छा, कुछ सजेशन भी साथ साथ चल रही होती थी हमारी, जो हम कहते थे कि यार मेहमान आ रहा है तो मेहमान से ढाई सौ रुपये क्यों लोगे, उससे पचास रुपये कम लिया करो, हमारी जेब से ले लिया करो, क्योंकि मेहमान जब किसी जगह आता है तो ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब वो जाता है घर से तो बड़ी बड़ी आपकी बुराइयां, आपकी बड़ी बड़ी बलाएं लेके चला जाता है। तो ये चीज़ें भी चल रही थी हमारे जहन में। तो कहने का मतलब एक तरफ कमांडर साहब की बुराइयां लोग करते थे कि यार पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी चल रही है, हमारी पच्चीस हज़ार है, हमारी बेटी को कम मिल रहा है, हमारे बेटे को कम मिल रहा है, कारोबार जम जाता है, कमांडर साहब निकाल देते हैं। हम कहते थे यार सब्र करो, मतलब कुछ सोच के करते होंगे वो हर चीज़। हम हमारा जवाब यही था कि कुछ सोच के करते होंगे, कुछ सोच के करते होंगे, कुछ सोच के करते होंगे। तो ये चीज़ें चले जा रही थी और कंफर्टेबली चल रही थी। बाकी किसी भी यूनियन में <coughs> ना हमने कभी हिस्सा लिया है, ना कभी हम ले सकते हैं। अच्छा, जब लीज मिली थी ना तो हम थोड़े से अंदर से थोड़ा सा हमें ये लगा था कि यार लीज से पहले कभी भी किसी डॉक्यूमेंट पे, ये सब बेकार की बात है कि वो लोग बात कर लेते हैं कि जब वो छोटे से बच्चे पैदा हुआ तो बच्चे पैदा होने के साथ ही लोग कह रहे हैं हमें पता था, ये वो सारे एम्प्लॉइज हैं। अच्छा, किराए पर रहने वाले को क्या पता कि करोड़ों रुपए कैसे कमाए जाते हैं, एक रुपया कमाया कैसे जाता है, कि आपको तो उन्होंने मेहरबानी करके रखा है। आप अगर उनके नमक हलाली कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि आप नमक हलाली कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं, बट नमक हलाली आपने ड्यूटी सर अंजाम देकर करनी है। उनकी शान में कसीदे पढ़ने के लिए हम लोग हैं ना यार, हम पढ़ेंगे कसीदे, हम पढ़ रहे थे, हम पढ़ भी रहे थे, आपने तो अपनी ड्यूटी करनी थी। अच्छा, ये एक ड्रॉबैक कुछ जो CommanderCity में हम डेवलप होते हुए देख भी रहे थे कि यार कुछ ड्रॉबैक्स डेवलप हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक छोटी सी आबादी है, पहली मस्जिद बनी, बहुत अच्छा लगा, नमाज पढ़ी, बहुत मजा आया। और मस्जिद आयशा, मैं कहता हूँ one of the best mosque जो इन्होंने कंस्ट्रक्ट की थी, बहुत अच्छी बनाई थी, या बहुत अच्छी बनाई है। अच्छा, उसके बाद सुनने में आया कि यार एक मस्जिद और बन रही है। अच्छा, किसी क्रिकेटर ने पैसे दिए हैं, इन्होंने जगह दे दी है, क्रिकेटर ने कहा बना लो, ऐसा कुछ सुनने में हमें मिले। हमने वो मस्जिद भी देखी, अच्छी आलीशान मस्जिद बनी, अच्छा लगा, अच्छा लगा। मैं अहले सुन्नत से हूं, वरना कुछ लोग सोचने लग जाएंगे। मेरा निकाह अज़हर वली खान साहब ने पढ़ाया है। अहले हदीस को फॉलो करता हूं, अपनी खाल और कुर्बानी की भी, और मेरी खाल भी अहले हदीस की अमानत है। बट कुछ मिक्सचर सा है जब बात आती है, क्योंकि इनका मुझे कब्रिस्तान देख के अच्छा लगा था। मुझसे पूछा गया कि आपको अच्छी बात क्या लगी, मैंने कहा कब्रिस्तान बहुत अच्छा है, है वो अच्छा है।
तो ये चीज़ें इस तरह से चल रही थी। बट हाँ, ये हमें सुनने को मिलता रहता था कि कमांडर साहब अपने ट्रैक से हटके, ट्रैक क्या होना चाहिए बिल्डर का कि भाई ट्रैक ये होना चाहिए कि वो जो लोग पेमेंट कर रहे हैं उनको पोजेशन दी जाए, टाइमली दी जाए, कंस्ट्रक्शन की जाए और कंस्ट्रक्शन पे अपनी तमाम तर तवानाई सर्व की जाए, ना कि शुरू में इन्होंने पहले इंडस्ट्रीज के ऊपर अपना टाइम वेस्ट करना शुरू किया, फिर इन्होंने गाय बकरी भैंस के ऊपर आ गए। ये पूरा इनका स्टाफ कह लें, ऐसा कोई स्टाफ में मैंने शख्स नहीं देखा था जो इस चीज़ के अगेंस्ट बात ना करता हो कि यार ये कौन सा बिल्डर ऐसा करता है। ये वो लोग कहते थे और हम उन्हें प्रोटेक्ट करते थे। At that time I was the only one who was protecting कि नहीं यार बिल्डर है, नया नया बिल्डर बना है, छोड़ो यार समझ जाएगा समझ जाएगा। तो कभी वो गायें भैंसें पालने निकल गए, फिर बकरे भैंस निकल गए, फिर कपास उगाने निकल गए, फिर उन्होंने कहा मैं ये बनाऊंगा, मैं ये पकाऊंगा, मैं यूं कर लूंगा, मैं जूस बनाऊंगा, मैं पानी बना लूंगा, मैं लोगों को रोजगार दूंगा। जबकि रोजगार देना रोजगार देना बिल्डर का काम नहीं होता है। बिल्डर का काम है कंस्ट्रक्शन करना, बेस्ट कंस्ट्रक्शन करना। आप साइमा की बिल्डिंग्स को देखें, उसके अंदर जब आप मालूम करेंगे तो पता चलेगा कि साइमा प्रोजेक्ट अभी अनाउंस करता नहीं है, उसकी पूरी पूरी चीजें पहले बिक जाती हैं। तो क्या साइमा ने कोई इंडस्ट्रीज लॉन्च कर दी हैं? कैसे बिक जाता है साइमा का माल? ये सोचना है आपने। ये लम्हा फिक्रिया है फॉर एवरी वन कि साइमा भी तो एक बिल्डर है ना यार, उसका माल अभी सिर्फ वो अनाउंस करता है, कभी जाके आप उसके किसी प्रोजेक्ट में जाके बोल दें कि हमें कुछ बुकिंग करवानी है एडवांस, कोई फ्लैट, वो कहेंगे नहीं यार हमारे पूरे पूरे फ्लोर बिक जाते हैं। तो क्या वो लोगों को रोजगार देता है? क्या वो मछली आलू अंडे ये बेचने निकल पड़ता है? नहीं, ऐसा नहीं करता। तो ये चीजें हम देख रहे थे कि भाई यहां तक हमने बताया या देखा कि उन लोगों को जिनको कोई जॉब नहीं देता था वो कमांडर साहब उनको जॉब दे देते थे। अच्छा, फिर यहां से वो बात आती है हज़रत अली की कि भाई जब आप किसी के साथ नेकी करते हैं ना तो उसके शर से बचना होता है। तो वो तमाम लोग जिनको दुनिया में कहीं जॉब नहीं मिली थी उनको कमांडर साहब ने जॉब भी दे दी। तो यहां से जो हज़रत अली का कॉल है वो एक्टिव हो जाता है कि भाई जिसके साथ नेकी करो उसके शर से बचो। मैंने CommanderCity में, मैं हल्फिया बयान देने को तैयार हूं, मैंने कभी किसी इंप्लॉई को कमांडर साहब की तारीफ करते नहीं देखा। जिसको देखा है वो रोते हुए देखा है। मैंने किसी किराएदार को कमांडर साहब की अच्छाई करते हुए नहीं देखा। और दूसरी जानिब जो मैं था वो सिर्फ उनकी तारीफों में पुल बांध रहा था, बातें कर रहा था और लोग मुझे बताए जा रहे थे, मैं इग्नोर कर देता था।
एंड बियॉन्ड डाउट ये जो जितनी बाकी आबादियां, ये पोजेशन कभी भी दूसरी आबादियों को नहीं मिलेगा। उसकी वजह बता दूं, क्योंकि यहां जो बिजली दी है ना, तो ये thanks to commander है। कमांडर साहब नहीं होंगे जिस दिन, यहां पे कोई बिजली देने वाला नहीं होगा। यहां से जाके हम jamshoro से डर जाते हैं कि भाई वजाहत साहब ये एकदम से डर कैसे गए आप, क्योंकि आबे हयात तो पीकर कोई भी नहीं आया, ना मैंने आबे हयात पिया है ना इन्होंने पिया है। तो पहली हमें जो वो भी कंसर्न कब आया कि फिर हमें ये समझ में आना शुरू हुआ कि मैं भी गजनी हूँ। मैं कुछ चीज़ें लिख लिख कर मैं कभी आपको अपने कमरे में दिखाऊं तो आप देखेंगे कि मैं भी गजनी हूँ। तो फिर मैंने देखा यार कमांडर साहब भी बिल्कुल गजनी स्टाइल में, जो आमिर खान की फिल्म है ना, कि एक रात को उठते हैं और वो कुछ डिसाइड कर लेते हैं। अच्छा, डिसाइड करने के बाद वो चाहते हैं वो रातों रात इंप्लीमेंट हो जाए। अच्छा, रातों रात इंप्लीमेंट नहीं होता। ये वाली बात कि भाई रातों रात कोई चीज़ इंप्लीमेंट नहीं होती, और ये चाहते हैं कि भाई अगर मैंने एक चीज़ बोल दी है। फिर सलमान खान के वालिद एक बात कहते हैं कि यार जिस शख्स के पास पुराने दोस्त और पुराने मुलाजिम ना हो, तो ये हमने देखा कि इन्होंने पुराने मुलाजिम भी जितने थे वो सारे के सारे वाइप ऑफ कर दिए। उन सब के ऊपर कोई इल्ज़ामात लगे, क्या लगे क्या नहीं किए, उन सबको फारिग कर दिया इल्ज़ामात लगा के। तो ये रेंट वाले लोग भी जान लें, ये दस साल बाद बहुत अच्छे बिल्डर होंगे, बट अभी इनके अंदर बहुत ज़्यादा कमी पाई गई, बहुत ज़्यादा कमी पाई गई। अल्लाह ताला इनको वहाँ तक पहुँचने की तौफीक दे, बट उसके अंदर रास्ते बड़े कठिन हैं, रास्ते आसान नहीं होते। वहाँ कमांडर हाइट्स वालों ने जैसे हमारी वीडियोस देखी तो रोना शुरू कर दिया कि यार हमारे साथ भी बहुत बुरा हुआ है, हमारे साथ ये हुआ है, हमारे साथ ये हुआ है। और मैंने उनको एक बात बताई, मैं आज आपको वीडियो में बता दूं, जब पहली मेरी मीटिंग होती है कमांडर हाइट्स में, तो वहाँ जो लोग मेरे सामने आके बैठे, मैंने उनको एक बात कही कि यार अगर आपका ऑब्जेक्टिव कहीं ये है कि कमांडर साहब आपसे माफ़ी मांगे, तो मैंने बाकायदा उन लोगों के पाँव दबा दबा कर बताया कि मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांग लेता हूं। तो ये ऑब्जेक्टिव कम अज़ कम कभी नहीं होना चाहिए किसी का, खासकर इस तरह का कि बिल्डर माफ़ी मांगे। बिल्डर निकला हुआ होता है पैसे बनाने के ऊपर, बिल्डर को पैसों के अलावा कोई तकलीफ नहीं होती है। बिल्डर ये कहता है मेरे पास पैसा आता रहा है, मैं पैसा बनाता रहा हूँ, phase one, phase two, phase three, phase five launch करता रहा हूँ। माफ़ी जहां बोलोगे मैं जहां गलत कर बैठूंगा या गलती नहीं भी करूंगा, सामने से कोई ऊपर से आएगा वो माफ़ी मांग लेगा। तो मैंने कहा अगर आप लोगों के ऑब्जेक्टिव ये हैं कि कमांडर साहब से माफ़ियाँ मंगवानी है तो मैं आपसे माफ़ी मैं आप लोगों से मांग लेता हूँ। इस तरह से ये वाली बात कि जो उन्होंने बताया, और फिर एक टाइम आता है कि जब हम बंगले खाली छोड़े हुए थे और उनमें रहने वाला कोई भी नहीं था, मैं हफ्ते में दो चक्कर लगा लेता था पहले, महीने में दो चक्कर, तो हमारे शाह साहब हमारी लाइन में एक शाह साहब पहले थे, वो रहते थे, तो उनसे हम मुलाकात करते थे, हम चले जाते थे और कुछ दुकानों में चले जाते थे, हमें हल्की फुल्की रिपोर्ट्स मिलती थी, बट हम कहते थे बुजुर्गों रिलैक्स, इंशाल्लाह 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 ठीक हो जाएंगे मामलात।
बट फिर हमें उस वक्त भी इतना समझ में आ गया था कि कमांडर साहब की जो सबसे बेसिक प्रॉब्लम है, जो सबसे बेसिक प्रॉब्लम है वो ये है कि वो अपने आप को बिल्डर मानने को तैयार नहीं है। वो लिख तो देते हैं कमांडर बिल्डर्स, वो अपने आप को बिल्डर मानने को तैयार नहीं है। उनकी interference in the life of others बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मतलब अपने लिए असूल डिफरेंट है, दूसरे के लिए डिफरेंट है। उसको मैं इस तरह बात करूं कि भाई खुद ऑफिस में हमने इनके कुत्ता भी देखा है कि कुत्ता बैठा हुआ है, वो हम पे भौंक रहा है। अब हम देख रहे हैं कि यार ये हम कहाँ पर आए हुए हैं, मतलब ऑफिस के अंदर कुत्ता लेके आप बैठे हुए हो, जबकि वो जानवर नजिस है, मतलब कहने का तो वो होना नहीं चाहिए मीटिंग प्लेस पे। बट दूसरी तरफ हमारे शाह साहब एक बुजुर्ग बैठे हुए हैं और उनको मुर्गियां पालने से लोग ऐतराज़ कर रहे हैं। तो वहां से आके हम डेफिनेटली हम कहते थे कि नहीं यार वो गलत है ये बात। कई जगहों पे हम चुपचाप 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 वो बताते भी थे लोगों को, बट उनकी वीडियो नहीं बनाते थे उन चीज़ों की ना। बट हाँ, अपना स्टैंड हम रखते थे कि भाई ये कुत्ता अगर आप ऑफिस में पाल सकते हैं तो क्या वो शाह साहब जो हमारी लाइन में रहते हैं तो वो मतलब ये मेरे वालिद भी बाद में आके रहना शुरू हुए तो उनको भी जी मुर्गियों से प्रॉब्लम होना शुरू हो गई। यार मुर्गी से क्या प्रॉब्लम होती है, किसको प्रॉब्लम होती है मुर्गी से? अल्लाह की चीज़ें हैं, अल्लाह की मखलूक है, उससे किसको प्रॉब्लम होती है? बट मैंने नोट किया कि नहीं, कुत्ते पाल लें आप CommanderCity में तो आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, बट अगर आपने मुर्गी के बारे में सोचा या आपने बकरी के बारे में सोचा, अच्छा वो पाल लें तो ठीक है, बट आप पालें तो गलत है। तो मतलब ये फिर हमने देखा कि कुछ डिस्क्रिमिनेशन चल रही है। अच्छा उस पर भी हम खामोश रहे कि नहीं यार चलो क्या लोगों के मसले में बोलना, खुद उन लोगों को उठना चाहिए, बट वो लोग खुद नहीं बोलते। ये दूसरा बड़ा प्रॉब्लम है CommanderCity के रेजिडेंट्स का कि ऐसे ऐसे लोग हैं जो हमें खुद आके बताते होंगे कि यार मेरी बीवी की पिटाई हो गई, दस हज़ार रुपये का फाइन भी कर दिया, बट अब बात है कि कमांडर साहब मेरी हॉटलाइन पे होते हैं, मैं कॉल मिलाता हूँ, वो उठा लेते हैं। इतना बेनिफिट उनको मिल गया उनकी बीवी की पिटाई के बाद कि वो हॉटलाइन पे आ गए। कोई कहने लगा भाई वो मेरे कज़न है तो यार इन लोगों को बोला करो कि उनके खिलाफ बात ना किया करें, तो फिर हम टांग वांग दबा के दूसरे बुजुर्गों की कि यार इनकी बात रख लेते हैं, उनकी बुराई ना किया करो, हमें भी अच्छा नहीं लगता, मत करो। बट जो लोगों के कंसर्न्स थे वो ये थे कि भाई CommanderCity में कोई कारोबार चल पड़े तो CommanderCity के अंदर कारोबार चलने के बाद कमांडर साहब अपने रिश्तेदारों से उनको टेक ओवर करवा लेते हैं, ये लोगों के कंसर्न्स थे। एम्प्लॉयज़ बदतमीज़ हैं, गार्ड बदतमीज़ है, ये लोगों के कंसर्न्स थे। हम कहते थे जाने दो, चलने दो, छोड़ो, पेमेंट किया करो, देखो कितनी ग्रीनरी है, देखो कितनी हवाएं चल रही हैं, देखो ये क्या चल रहा है, कमांडर साहब बेस्ट और कमांडर साहब ग्रेट के नारे वारे लगा के, क्योंकि हमें गुजारना होता था एक दिन। हमने कभी भी एक रात से ज्यादा CommanderCity में नहीं गुजारा, तो हमें गुजारनी होती थी एक रात, जबकि वहां जो रेजिडेंट्स हैं वो गुजारते हैं रातें, वो वहां पे हर दिन हर रात हर वक्त गुजारते हैं। और मैं पहुंचता था तो यार लाइट गई थी, मैं कहता था देखो हम आ गए तो लाइट आ गई, देखो हम क्योंकि तारीफें करते हैं कमांडर साहब की, तो हमारे वक्तों में लाइट भी आ जाती है, तुम्हारे वक्तों में लाइट दो दो घंटे चली जाती है। और लाइट का मैं बता दूं कि जब कि jamshoro का वर्ड आया और लीड हमें मिली तो उस वक्त हमारा दिल जो है ना बड़ा छोटा सा हो गया था कि यार ये कमांडर साहब के लिए अब दुआएं करनी पड़ेंगी, इनकी ज़िंदगी रहेगी तो यहाँ बिजली रहेगी, ये बात आप समझ लें। तो अब इनके लिए भी दुआएं करनी पड़ेंगी, अपने वालिद के लिए भी दुआ करो, फिर कमांडर साहब के लिए भी दुआ करो, उनकी ज़िंदगी के लिए दुआ करो। और साथ में बट ये भी हमें जहन में था कि यार आब हयात पी के कोई नहीं आया है और बिल्डर एंड पे बिल्डर ही है, बिल्डर का काम पूरा, वो आपको सिंपल सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम करके आगे निकल जाएगा। बट जो इनकी बातें होती थी कि रब का प्रोजेक्ट है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, तो हम बड़े इंप्रेस चल रहे थे कि वाओ, नहीं यार कमांडर साहब देख लेंगे क्या होना है आगे। अच्छा, इन पे एफआईआर कटी तो आज रूल के ऊपर ये इन्होंने मिटा दिया कि भाई आ, रूल उन्होंने अब हटा दिया कि आप पे क्रिमिनल केस है या नहीं है, आप अदालतों में जा रहे नहीं जा रहे, तो अपने हिसाब से इनकी चीज़ें चलने लगी। तो अभी अगर हमने गालियां दे दी, कल को अगर इनकी औलाद में से कोई दे दे, किसी को बुरा भला कह दे गार्ड को, तो वो रूल भी वेव हो जाएगा ना, वो मतलब उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बाकी तो लोग देख चुके हैं कि मैं कौन हूँ। और अभी मैंने कहा ना कि तो अभी हम पहले तो मीडिया के ऊपर वो हमने वीडियो देखी है, ये वीडियो हमने देख ली है, हमने देखी है कि भाई हमने उनको बैन कर दिया। एक बंदे के लीज बेंगलोर मौजूद हैं, आपने बैन कर दिया, आपको ये रूल भी बनाना चाहिए। वैसे तो लोगों ने बड़ा मुझे पेरिस तक से कॉलें की हैं, यूके तक से कॉलें की हैं, नंबर यहाँ मौजूद है, आप लोग भी कर सकते हैं, अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हैं। रेंट और एम्प्लॉयज़ नहीं, मतलब जो रेंट पे रहने वाले एम्प्लॉयज़ हैं ना वो नहीं, रेंट पे रहने वाला एम्प्लॉय मुझे कॉल नहीं करे, क्योंकि उनका तो टोटल बेनिफिट जो है वो तो मतलब वो पहले इतना एंजॉय कर रहे हैं, एक करोड़ के बंगले का जो रेंट है वो सोलह हज़ार का होता है, तो वो तो कमांडर साहब ने वो किसी और की इन्वेस्टमेंट है उसकी बिना पर आपको साढ़े सोलह हज़ार रुपये दिया हुआ है, वरना एक करोड़ के बंगले का मिनिमम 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 मैं इस वक्त बैठा हुआ हूँ पैंसठ हज़ार रुपये प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी, पैंसठ लाख रुपए, उसका रेंट जी अट्ठाईस हज़ार रुपये रेंट है। एक करोड़ पे अब आप सोचें तो मिनिमम मिनिमम तीस पैंतीस हज़ार रुपये रेंट मिलना चाहिए। तो वो अगर किसी एम्प्लॉई को सिक्योरिटी की दुनिया में, और वो वैलिड पॉइंट है, वो वैलिड पॉइंट है कि सिक्योरिटी ऐसी नहीं होती, ऐसा नहीं होता है।
और वो इंशाल्लाह चीज़ें मैंने कहा ना कि जिस वक्त पंद्रह वजाहत की तरह के लोगों से कमांडर साहब मिल लेंगे, he will be hero of builders. तो मुख्तलिफ, अब ये इनकी वो है, हमारी को अल्लाह पाक ने भेजा है। जब हथौड़ा दूसरे हथौड़े पे लगता है ना, उस लोहे को भी दर्द होता है जिस लोहे ने उसको दर्द पहुंचाया होता है। तो यहां पर जो अभी तक कमांडर साहब समझ के नहीं दिए कि ये पैसा तो हकीकत में उन तमाम लोगों का है जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, उसको आपको आगे बैन कर दिया है। बड़ा होना है आपने अभी, और इंशाल्लाह आप हो जाएंगे, आप हो जाएंगे। तो CommanderCity की ग्रीनरी अपनी जगह है, कमांडर साहब की इमेच्योरिटी अपनी जगह है। वो अभी ये सोचते हैं कि मैं हर चीज़ में इंटरफेरेंस करूं, कोई नशा नहीं करेगा, कोई लेस्बियन नहीं होगा, कोई गे नहीं होगा, कोई हिंदू नहीं होगा, कोई भजन नहीं गाएगा, कोई क्रिश्चियनिटी को फॉलो नहीं करेगा। मतलब कहाँ पड़ गए आप? मतलब किसने बताया है आपको ये चीज़ें? आपके जहन में ये आइडियाज आते कहाँ से, मुझे समझ में नहीं आते कि ये आइडियाज आप रात को सोते हैं फिर इसीलिए नाउजुबिल्लाह लोग, उन लोगों से हम लड़े जो कहते हैं कि यार ये नशे के अंदर होते हैं तो आप जो है ना भूल जाएं इनको, ये नशे में होते हैं। उन लोगों से लड़ रहे हैं, बस के अंदर बैठ रहे हैं, बस में कोई बुराई कर रहा है कमांडर साहब की, उनसे लड़ रहे हैं। और फिर करते करते वो दिन आ जाता है जिस दिन हमें आना था कराची से, और वो बाइक के ऊपर सामान बंधा हुआ है, सामान बंधा हुआ है, उससे दो दिन पहले हम आए हैं, एक दिन बंदा आता है चला जाता है, एक ही दिन रुकता हूं मैं। तो अभी तो इनको बेचारों को कन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन नहीं आई है, क्योंकि मैंने देखा कि वो बेचारे जो गार्ड्स हैं वो खुद नशे में हैं, वो खुद चर्च के नशे में मौजूद हैं, उनसे आप क्या ड्यूटी ले रहे हो? वो बेचारे खुद मतलब कहने का उनके प्रॉब्लम्स अपने सॉल्व नहीं हो रहे, आप उनको कि उनसे बंदा कह रहा है कि यार आपने मुझे पानी पिलाया, आपने मुझे बिठाया, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, वो खुद जब देखेंगे समझ जाएंगे कि आपने मुझे बिठाया, आपने मुझे पानी पिलाया, आप मुझसे कितनी अच्छी डीलिंग कर रहे हैं, तो मैं आपको दुआएं दूंगा। ऐसा नहीं है कि मैं आपको गालियां देना शुरू हो जाऊं, आप मुझसे अच्छी तरह बात करें तो मुझे गाली दे नहीं सकते, अरे बेवकूफ़ आदमी। तो वो लोग जो बात तक नहीं करना जानते सामने वाले से, उनको आपने गार्ड्स में भर्ती कर दिया। This is your failure, that is your failure. क्योंकि जब आपने कह दिया कि हर चीज़ का जिम्मेदार मैं हूं, तो फिर आपके फेलियर भी आपको झेलना आना चाहिए। फिर अगर कोई कार्ड बना के नहीं दे रहा तो फिर वो भी आपका फेलियर है। फिर हर चीज़ का फेलियर आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा जब आपके एम्प्लॉइज आपके ऑफिस में आपकी सीट पे बैठ के बोलें कि यार इनका बनता नहीं है कि ये मछलियां पालना शुरू कर दें। हाँ पालेंगे, अब आप आने वाले वक्त में मछली भी पालेंगे। ऐसा कौन सा काम है कमांडर साहब जो आप नहीं करेंगे?
और जो काम चल जाएगा वो बेचारा बाहर जाएगा CommanderCity से, उसको हाथ धोना पड़ेगा, वो चाहे दूध वाला हो, चाहे वो होटल वाला हो, चाहे वो मेडिकल स्टोर हो। कहाँ होता है ऐसा, कहाँ होता है? तो that is the reality of CommanderCity कि आपने अपना काम छोड़ के बाकी तमाम चीजों में इंटरफेयर करना शुरू कर दिया, जबकि CommanderCity में बिल्डर का काम सिर्फ एक होना चाहिए था। Number one, number one, number one कि यार कुछ भी करके वो सामने से सड़क निकालनी है, जिसमें आप फेल हो गए कि वो सामने से सड़क नहीं आ रही तो वो 40 किलोमीटर हमने लिखा, आपने फौरन 40 किलोमीटर पढ़ के उसको लिख दिया कि 40 किलोमीटर का रास्ता है, 40 किलोमीटर का नहीं है, लोगों को आगे से आना पड़ता है। एक्स्ट्रा 22 20 माइल्स किलोमीटर्स लोगों को एक्स्ट्रा कवर करने पड़ते हैं, सामने से रास्ता नहीं है। People are standing with you, mainly owner. आप इस तरह तो पूरा रेंट के ऊपर, फिर वो बात आती है कि जी वो बेवाओं को आपने मकानात दिए, वो भी जब हम सुनते थे कि यार वो आप कंफर्म करें, और अच्छी बात है कि आप चीज़ों को समझ रहे हैं, तो लोगों ने बताया कोई कमांडर साहब ने बेवाओं को मकानात उनके नाम पर नहीं दिए हैं, वो जब तक हैं, जब तक दिखावा चल रहा है तब तक है। आप उसके ऊपर भी मैं चाहता हूं एक प्रोग्राम करें और जो बेवाएं हैं उनको आप बिल्कुल, ताकि लोग या तो ऐलान करें और वो बेवाएं भी समझ जाएं कि अपना काम पूरा तो किक आउट। इस तरह रेंट वाले भी अपनी कब्र को देख के फैसले करें। एम्प्लॉय बनने का मतलब ये नहीं है कि सही को गलत और गलत को सही कर दो, ये नहीं करना है। अच्छा, अब मैं आ रहा था और मुझे, मैं अब कहानी को शॉर्ट करते हुए मैं आ रहा था, मुझे रोका, मैंने सीनाइसी दिखाया, जिसकी वीडियोस ये दिखाने को लोगों को तैयार नहीं है, जबकि इन्हें दिखानी चाहिए, बट वहां इनके सामने खड़े होने को कौन तैयार है जो इनसे पूछ सके कि यार कमांडर साहब, मतलब हम भी तो देखें कि मतलब उस लड़के ने, वो कहीं रहता होगा, वहां पे भी गार्ड्स होंगे, तो वो टके टके की जो बात वो कर रहा है वो तो बहुत बात की बात है, उससे पहले क्या हुआ था वो मतलब बताओ तो, कोई पागल वागल तो नहीं है वो, क्योंकि मुझे पूरी दुनिया से कॉल्स आ रही हैं और लोग पूछ रहे हैं कि वजाहत साहब मतलब आप बताएं कि अब हम क्या करें। तो मैं लोगों को यही बता रहा हूं कि यार ये जब तक कमांडर साहब की interference in the life of others खत्म नहीं होगी, और फिर ये रूल नहीं बनाया जाएगा कि भाई आप हमें सही नहीं लगे, हम टोटल कैश प्राइस है 120 गज की, मान लो एक करोड़ दस लाख रुपए चल रही है, हम एक करोड़ दस लाख में दस परसेंट कैश पे देते हैं। आपने चार साल पहले कुछ चौवन लाख के हिसाब से पड़ रहा था, आज एक करोड़ दस लाख का है, हम आपसे कंफर्टेबल नहीं है, ये पहले बीस परसेंट ये कहते हुए आपकी जान जल जाती है। इसका मतलब है वो जो मैंने समझ बिल्कुल सही समझाऊं कि आपके नज़दीक सब कुछ पैसा है, वो तमाम बातें हैं। वो लोग कहते थे कि यार वो गलाफ ओढ़ के बैठे हुए हैं, वो लिबादा ओढ़ के बैठे हुए हैं, आपने वजाहत साहब उनको इंसान से ऊपर फरिश्तों से नीचे कर दिया है। और मैंने जब आपसे मीटिंग की तो मुझे पता चल गया कि आप एक छोटे से मसले को हल नहीं कर सकते, आप में वो कैपेसिटी अभी डेवलप नहीं हुई है, अभी तो आप सिर्फ पैसों के नशे में अंधे।
अगला आपके पास आया है, मैं अंदर आ रहा हूं और अगला कहता है आप अंदर नहीं जा सकते, तो मैं डेढ़ घंटे के सफ़र के बाद आया हूं, आप मेरे साथ किसी दिन बैठें और डेढ़ घंटे का सफ़र करें हाईवे के ऊपर, और वहां पर आने के बाद अगला क्या तुम अंदर नहीं जा सकते, तुम्हें वापस जाना पड़ेगा, आप शायद गोली मार देंगे कमांडर साहब सामने वाले को। मैंने तो सिर्फ गालियां दी थी। जो आप कह रहे हैं बद इखलाक बद किरदार, अपने पर एफआईआर कटी तो आप आज कहते हैं एफआईआर वाली, भाई वो क्लॉज दोबारा लाओ। हकीकत में अगर उस क्लॉज से देखा जाए जो चार साल पहले क्लॉज थी तो ना आप रह सकते हैं ना मैं रह सकता हूं। बट वही बात, आज अपने ऊपर एफआईआर कटी है तो वो वाली क्लॉज चार साल पहले, मुझे तो एग्जैक्टली याद है कि CommanderCity में जो रहेगा उस पर क्रिमिनल केस नहीं होनी चाहिए, कोई एफआईआर नहीं होनी चाहिए। आज आप पे कट गया है, आप एफडब्ल्यूओ का खुद जब चाहें वो सामने से रास्ता निकाल लें रात के प्रोग्राम में तो सब कुछ लीगल है, वही काम दूसरा करेगा तो वो इलीगल है। इस तरह जब मैं अंदर आ रहा था तो मैंने सबसे पहले जाके रब नवाज साहब को बताया, शायद आधे घंटे का फर्क आ गया था, उससे पहले मैंने इनको कॉल की। तो मैंने जब कमांडर साहब को कॉल की, कमांडर साहब ने कॉल नहीं उठाई। मैंने रब नवाज साहब को बताया कि अंकल ऐसा ऐसा हुआ है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल यार, ये तो मतलब कभी कमांडर से तुम पूछो कि उसकी गाड़ी चेक होती है। तो कमांडर साहब लोग पूछते हैं, और ये सिर्फ रब नवाज साहब नहीं, ये सब पूछते हैं कि आपकी गाड़ी चेक होती है। तो अब ये आप तमाम लोगों को बताएंगे कि नहीं यार गाड़ी सबकी चेक होती है, ऐसा नहीं है कि वो गाड़ी हमारी चेक होनी है आपकी नहीं होनी। कार्ड आपका चेक होता है, आप उसकी वीडियोस मैं कहता हूं थर्टी डेज तक करके दिखाएं कि यार ये मेरा दामाद आया, ये उसकी गाड़ी भी चेक हुई है, ये मेरी बेटी आई है उसकी गाड़ी भी चेक हुई है। तो फिर लोग आपके साथ कोऑपरेट करेंगे, आपको कहेंगे कि वाह कमांडर साहब well done well done well done. इस तरह का होता है। आपके दामाद की गाड़ी चेक नहीं हो रही, आपके रिश्तेदार की गाड़ी चेक नहीं हो रही, आप रिश्तेदारों को भरे जा रहे हैं भरे जा रहे हैं भरे जा रहे हैं, ये सोच के कि यार ये मुझे प्रोटेक्ट करेंगे। जो लोग पैसे दे रहे होते हैं उनसे प्रोटेक्शन, सिर्फ पैसा आपकी प्रोटेक्शन है। आपको कोई रखना है आप उसको रखेंगे। आपने जिस वक्त बोला कि भाई बैन कर दिया, नो प्रॉब्लम, अदरवाइज तो मतलब मैं आपको कमांडर हाइट्स वालों की तरह अदालतों में घसीटता रहूं और बोलूं वहां माफी मांग ली, वहां माफी मांग ली। बच्चे हैं आप छोटे, इतनी इमेच्योरिटी, इतनी इमेच्योरिटी आप में आती कहां से? अच्छा, मैंने वो वीडियो डाली, आपके पास आया, चार सौ व्यूज थे। मैंने कहा कि यार कमांडर साहब मैंने आपको कॉल मिलाई, अब ये वो मकालमा भी लोग सुन लें कि भाई इनका मकालमा क्या था। कि मैंने कहा सर मैंने आपको कॉल मिलाई और उन्होंने पूछा कि तुम बस में क्यों नहीं आते? मैंने कहा कमांडर साहब आपकी मोहब्बत में नहीं आता कि जब कोई बस में बैठ के आपकी बुराई करता है मुझसे बर्दाश्त नहीं होती है, तो मैं इसलिए बाइक पर आता हूं। बट वही उस बेवकूफ आदमी को पैसों का नशा, पैसों का नशा, पैसों का नशा। अगला कह रहा है कि आपकी मोहब्बत में हम बस में सफर नहीं करते, बस में लोग जब कमांडर साहब आपकी बुराई करते हैं हमसे हजम नहीं होती, हमें बुरा लगता है, हम लोगों से लड़ पड़ते हैं।
तो लैला मजनू की कहानी चल रही है आपके साथ, आप ये देख नहीं रहे कौन बंदा आपके सामने बैठा हुआ है, और आप कहते हैं नहीं ये तुमने बहुत बुज़दिलों वाला काम किया है। जबकि आप उस वक्त चाहते तो आप कहते हैं कि यार वजाहत ये वीडियो बेटा डिलीट करो, बेटा भाई एक्स वाई जी के मिस्टर, आप में फिरौनियत थी, किसी कोई लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते कि वीडियो डिलीट करो, I will solve it. उनका जुमला सुने पहला, ये मैं कुरान पे हाथ रख के हल्फिया बयान देने को तैयार हूं, तुमने ये काम बुज़दिलों वाला किया है और तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहता, तुम्हारे लिए मैं जरूर कुछ सोचता अगर तुमने ये वीडियो ना डाली होती। तो आपने बता दिया कि आपकी तमाम तर हमदर्दियां किसकी तरफ है और इनकी क्या नाम है, गार्ड्स की तरफ। फिर दूसरी बात आई, अच्छा मुझे जब एक लाख बीस हजार में भर रहा था उस वक्त आपने मुझे नहीं बताया था, मुझे at the time of signing agreement नहीं बताया गया था, ना jamshoro का कोई जिक्र था, ना गुर्बत का जिक्र था, ना बेवा का जिक्र था। फिर उन्होंने बताया कि मैंने कुछ आपकी वीडियोस देखी हैं, मैं देखता हूं आपको इस तरह ना, बिल्कुल। मैंने कहा जी। तो आप ये पीछे देख रहे हैं, ये मुझे बेवाएं चाहिए होती हैं, मुझे यतीम चाहिए होते हैं, मुझे गरीब चाहिए होते हैं, ये हल्फिया बयान दे रहा हूं मैं, कुरान पे हाथ रख के बता दूंगा। मैंने कहा कमांडर साहब, मैंने बिल्कुल इस तरह ना, मैंने उनके घुटनों को हाथ लगा के मैंने कहा कमांडर साहब मैं आपके लिए गरीब नहीं बन सकता। अच्छा वो अड़े हुए हैं कि मुझे गरीब यहाँ पे चाहिए। लोग वहां से, फ्रांस से, जर्मनी से, इटली से, यूके से कह रहे हैं हमने जी वो विला बुक करा लिया है। भाई मैं हल्फिया बयान देने को तैयार हूं कि वो साहब फरमा रहे हैं कि मुझे मुझे यहाँ पे गरीब लोग चाहिए। मैंने कहा, जब मैंने तीन बार, क्योंकि इनकी मैंने समझ लिया कि भाई इनको अल्लाह पाक ने बस कोई अदा पसंद आ गई, बेटियां हमारी भी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कलाम किया करते थे, तो जिसकी बेटियां होती हैं, मेरी दो बेटियां हैं, मुझे नहीं मालूम इनकी कितनी है, तो पसंदीदगी का इजहार हो जाएगा आपको कि अल्लाह पाक मुझे कितना पसंद करता है, इनको कितना करता है। मेरे ख्याल में इनकी एक बेटी है, तो इसका मतलब पसंदीदा शख्स तो ये भी है अल्लाह के, मेरी दो बेटियां हैं, मैं भी अल्लाह का पसंदीदा हूं। और जिस शख्स को आप मेरे जाने के बाद उठाकर ले गए उसकी तीन बेटियां हैं, सॉरी चार बेटियां हैं। मेरे वालिद ने दो शादियां की हैं, तो मेरी चार बहनें हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह से कलाम करते हैं और पूछते हैं कि भाई या अल्लाह आप जिसको पसंद करते हैं तो क्या करते हैं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि भाई मैं उसको बेटी अता करता हूँ। तो अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि मेरे वालिद की चार हैं, जिसको आप कहते हैं मैंने बुलाया बुलाया बुलाया। भाई आप होते कौन से हैं? ऑफिस टाइमिंग के बाद किसी को बुलाने वाले आप होते कौन हैं? उठवाने वाले कह लें। ये तो अल्लाह का शुक्र है आपने वीडियो पे मान लिया है कि भाई मैंने बुलाया।
आप होते कौन है, बुलाने वाले उठवाने वाले, एक ही बात हो गई ना। अगर वो आता नहीं, मैं आपके सामने आके बैठा, आपसे बातचीत हो गई, आप उस वक्त फेल हो गए उसको रिजॉल्व करने में, बड़ी छोटी सी बात थी, आप कहते हैं यार वजाहत इसको डिलीट करो और आ, मैं देख लूंगा यार, इसमें कोई टेंशन नहीं लो, डिलीट कर दो, नेक्स्ट टाइम ऐसा मत करना, क्योंकि हमने आपको कॉल की थी, आपने नहीं उठाई तो नहीं उठाई, क्या करें। मैंने आपसे कोई गिला नहीं किया, मैंने कोई शिकवा नहीं किया। तो ये कहानी लैला मजनू की कहानी से जो जंगो जदल में बदली, उसमें उन पठान बेचारे गार्ड से तो मैं सौ बार माफिया मांग लूं, उन पठानों का कसूर क्या है? फिर वो किराएदार जो आपने मेरे बराबर में रखा हुआ है, अगेन किसी मेरी तरह के बंदे के खर्चे पे एक करोड़ के बंगले का किराया सोलह हजार पांच सौ रुपए कहां होता है? आप एक बंगला आज की तारीख में एक करोड़ पंद्रह लाख, एक करोड़ पांच लाख, एक करोड़ दस लाख का देते हैं। टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद भी वो नब्बे पचानवे लाख का पड़ता है। अच्छा, आपको कहीं लगेगा कि यार ये बंदा हमारे काम का नहीं है, आप ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट करके आपको कंफ्लिक्ट का शौक पैदा हो गया है, आपको पता ही नहीं है कि आप अपना नुकसान तो कर ही रहे हैं, साथ में लोगों का कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। अपने रूल्स एंड रेगुलेशन, रात को सोएंगे सुबह उठेंगे गजनी बन के एक नया रूल बना देंगे, क्या जाएगा हमारा। मैंने पैसे नहीं लगवाए किसी के, मैंने पैसे नहीं लगवाए हैं, पैसा आपने लगाया। मुझे लोग कॉल करके कह रहे हैं कि यार ये वीडियो मतलब आपके बारे में इन्होंने बनाई है, आप एक बार पूरा बता दें हमें तो हम अंडरस्टैंड कर जाएं सिचुएशन को, क्योंकि आप वो शख्स हैं जो मोहब्बतों में चले जा रहे थे और आज आप जंगो जदल करते हैं। तो भाई सामने वाला जब मुझे बताए कि मुझे बेवाएं चाहिए, मुझे गरीब चाहिए, मैं गरीब तो नहीं बन सकता, उन्हें बेवाएं चाहिए, क्या अपनी बीवी मार दूं? क्या आप लोग अपनी बीवियां मार देंगे? कह रहे हैं मुझे यतीम चाहिए। अच्छा, बेवाओं को ये उन्हें बताना होगा कि मैंने बेवाओं के नामों पर मकानात दिए हैं या नहीं। ये अब आपको क्लियर करना होगा कि आपने मकानात बेवाओं को रहने के लिए दिए हैं या उनको आपने फॉर अ टाइम बीइंग अपनी ढाल के तौर पे इस्तेमाल किया और बाद में आप उन बेवाओं को उसी तरह जैसे किराएदार को, उसी तरह जिस तरह दुकानदार को आप टाटा बाय बाय करके अपना मकसद निकलने के बाद भगा देते हैं, उनके साथ वही काम करना है। यानी उनके साथ वो काम कर रहे हो और हमारी तरह के लोगों को बोल रहे हो बैन कर दिया, बैन कर दिया। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं फुल फोर्स से आने की सलाहियत रखता हूं, ताकत रखता हूं, बट इनसे रब नवाज साहब को मैंने कॉल की। अब मैं आपको बाय नेम बता देता हूं कि पहले तो मैंने इनको खुद मैसेज किया, मैंने कहा यार आपके फला फला बेटे का हमारा फला फला दोस्त कज़न जानने वाला है, आप कमांडर साहब तसादुम की तरफ मत जाएं, आप मुझे बताएं मैंने आपके लिए करना क्या है, ये मैंने मैसेज किया है। उसके बाद भी जब ये मेरे अब्बा को उठाकर ले जा चुके थे, अगर मैं इनकी तरह बेवकूफ होता तो मैं इनको तीन वार्निंग्स ना देता, मैं कोई वार्निंग ही नहीं देता। बट मैंने बताया कि मेरा जन्म, जो फिर लोग कहते हैं नहीं पैदाइश बिल्डर के लिए हुई है, तो मैंने इनको पहले एक बार, फिर दो बार, तो एक बार इनको मैसेज भेजा कि कमांडर साहब आप जैसा कहेंगे वैसा कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं है। उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया सुबह तक। फिर मैंने रब नवाज साहब को कॉल की, मैंने कहा अंकल ये कुछ भी ना करें, मेरे वालिद के साथ दो तस्वीरें लेके डाल दें। कहने लगे नहीं यार वीडियो डिलीट नहीं करना, तुम तुम वीडियो डिलीट नहीं करना। ये पहला उनका बयान था। दूसरी बार में वो कहने लगे, कहने लगे जब तुम आओगे हम एक ग्रुप फोटो बनाएंगे डाल देंगे, बट उसके बाद उन्होंने मेरे अब्बा को उठा लिया था और कहने लगे बिल्कुल तुमने सही किया। रब नवाज साहब वो शख्स थे जो स्टार्टिंग में बिल्कुल मेरे साथ थे और कह रहे थे अपने घर आने का पता, और उनसे पूछोगे तो बता देंगे भाई वो, क्योंकि मेरे बुजुर्ग कोई भी जो मेरे बुजुर्ग हैं वो बस आप मेरे अब्बा को उठा के ले गए तो वो थोड़े बेचारे डर गए और आपने बता दिया कि वो तो मुझे आग कर बैठे हैं। तो रब नवाज साहब ने कहा कि इनसे बोलो कि यार कोई अपने घर आने का पता क्या गार्ड से तुम बताओगे उसको, है ना, टाइट करते उसको, और क्या ये अपने दामाद के लिए गाड़ी रुकवाते हैं, क्या ये अपनी गाड़ियां इनकी चेक होती हैं। तो वो बुजुर्ग मेरे बिल्कुल साथ था। और बाद में जब मैंने फिर कॉल की तो मैंने कहा बुजुर्गों ये आप इनसे बात करो, जैसा कहेंगे वो कर लेंगे। कहने लगे यार वजाहत अभी बात बहुत आगे जा चुकी है, अभी बात बहुत आगे चली गई है, अभी वो सुनने वाला नहीं है। तो मैंने फिर अब्दुल्ला को कॉल की, क्योंकि अब्दुल्ला का मेरी पहली वीडियो देखने के बाद जो बाइक वाली वीडियो थी, बड़ा आया भड़कता हुआ मैसेज, क्योंकि नामों के बगैर कहानी नहीं चलेगी मेरे भाइयों, नामों के बगैर कहानी नहीं चलेगी। तो मत किया करो कॉलें मुझे, नहीं रखा करो राब्ता मुझसे। बट जब सच होगा तो पूरा सच होगा, सच आधा नहीं होता है। ये कि मैं jamshoro का तो बता दूं जो कमांडर साहब ने बता दिया, बट ये बताने को वो तैयार नहीं है कि यहाँ जो रहेगा वो मेरे असूलों के मुताबिक, जो हर रात हर दिन हर वक्त हर पल हर वक्त बदलते रहेंगे। मैं जब उठूंगा कोई रूल बना दूंगा और जो मेरे रूल मेरे मुताबिक होगा, मुझे जब तक फ़ायदा दे रहा होगा तब तक वो रूल रहेगा, जब मुझे फ़ायदा नहीं दे रहा होगा तो नहीं करूंगा। आपका दामाद आएगा तो मैं रोक लूंगा, मेरा दामाद आएगा कोई रोक नहीं सकता। तो वो जबकि हम चाहते हैं कि आप जिंदगी भर आबे हयात पीकर बैठ जाओ, बट आपका काम होना चाहिए यहां पर मीटर लगवाना, कि आप मीटर लगवाओ किसका, चाहे वो अट्ठारह घंटे की लोड शेडिंग जो होगी उसके बाद भी हम आपको कहेंगे कमांडर साहब बिजली आप दें, बट कम अज कम हम हर वक्त आपकी जिंदगी की दुआएं करते रहें कि यार कमांडर साहब रहेंगे तो बिजली आएगी। आप phase one phase two phase three के चक्कर में पैसे बनाते बनाते एक दिन यूरोप जाके बैठ जाओगे। तो नहीं, मैं बताऊं CommanderCity से आपको कहीं हम ना कोई यूनियन बननी है। मैं बिल्डर की यूनियन के हक में हूँ, मैं बिल्डर की गिरफ्त के हक में हूँ। मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ पर भी हमारे बिल्डर हैं सलीम पटेल साहब। मैं आज भी कहता हूँ कि सलीम पटेल साहब संभालें, और आपकी तरह का एक डीएसपी हमारी जान को आया हुआ है, हम चाहते हैं बिल्डर बैठे। अच्छा वहाँ पे तो आपने खुद ली हुई है, तो हम आपको कैसे हटाएंगे? हम चाहेंगे ज़िंदगी भर आप ही बिल्डर बने, क्योंकि वहीं पे आप बिल्डर हैं, आप कमांडर हैं, आप संभालें। But rules are same for everyone, rule सबके लिए सेम होंगे और रूल फिर चेंज नहीं होंगे। वो बैठ के आप हमारे साथ बातचीत करेंगे, कौन सिक्योरिटी वाला होगा, कौन होगा, कौन नहीं होगा, बट संभालेंगे आप। हमारा काम है पैसा देना, पैसा हमारा है, गाड़ी हमारी है, वो सिक्योरिटी हमारी है, वो वो जगह हमारी है, CommanderCity हमारे पैसों से आई है, वो तमाम बातें अपनी जगह खड़ी रहेंगी, बट उसको मैनेज आप करेंगे। You are a manager. आपने बिल्कुल सही कहा कि मैं बिल्डर, आपने समझ लिया, you are not a builder. और अभी तो आप बहुत इमेच्योर हैं उस कहानी में भी, तो you are not a builder. Sir आपकी ज़रूरत है पूरी CommanderCity को, पूरी ज़रूरत है, बट आबे हयात नहीं पिया हुआ, तो चीज़ों को मैनेज करना है आपने। आपने बिजली हमें जनरेटर पर दे रखी है, जब तक आप हैं तब तक बिजली है। आपके बाद आपको लगता है कि आपका दामाद, आपकी बेटी, आपका बेटा इस तरह से मैनेज कर सकता है? No one can manage the way you manage. तो फिर हमें चाहिए बिजली, हमें चाहिए कौन सी, चाहे वो अट्ठारह घंटे की लोड शेडिंग है, मीटर लगा होना चाहिए। जिस दिन आप ना हो तो लोग आपको दुआएं तो दें, बट उनके पास जनरेटर की बिजली पे तो हमें आंसू आ जाएंगे। वो जनरेटर चल के नहीं देगा, वो तो पता नहीं कौन सा जनरेटर को उठा के ले जाएगा। गैस सर, कुछ भी करके हमें गैस चाहिए CommanderCity में। पानी बोरिंग का निकल सकता है, पानी बोरिंग का हम निकाल लेंगे। सिक्योरिटी की कोई टेंशन नहीं है। सिक्योरिटी अल्लाह पाक, हर इंसान, हर मुसलमान की सबसे बड़ी सिक्योरिटी वो ऊपर बैठा हुआ है, फरिश्ते मौजूद हैं, अल्लाह पाक मौजूद है, सिक्योरिटी की टेंशन नहीं है। बट जहां तक रही बात, आज आप ये समझ लें कि आप, अब्दुल्ला ने फिर कॉल की, चार घंटे पांच घंटे आपको कॉल करता रहा। मैंने अब्दुल्ला से बात की, मैंने कहा अब्दुल्ला तुम जो बोलोगे हो जाएगा, अदरवाइज ऐलान जंग होगा, क्योंकि मेरे अब्बा को ले जा चुके हैं, अगर तुम्हारी बीवी बच्चों को ले जाते, कहने लगा ले जाते अच्छी बात है। तो इसे हम इसे हम ये गैरतमंदी नहीं है, ये गैरतमंदी नहीं है। मुझे अभी एक साहब ने यूके से, पेरिस से, जर्मनी से कॉल की, कहने लगे यार ऐसे कैसे, मतलब ऐसे कैसे बैन कर देंगे। मैंने कहा भाई मुझे कोई तसादुम का शौक नहीं है, उनसे बोलो पैसे दें, लाओ निकालो, नब्बे नब्बे एक अस्सी हो गए, अपनी राह लेता हूं मैं, डिलीट करता हूं तमाम चीजें। मैंने कहा मुझे क्या, पैसे रखो। बिल्डर को सिर्फ एक चीज से प्रॉब्लम होती है, बिल्डर को पैसों के अलावा किसी चीज से प्रॉब्लम नहीं होती है। और इन्होंने ये बात साबित की है कि इनको पैसों के अलावा किसी चीज से प्रॉब्लम नहीं है, इन्हें किसी चीज से प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ पैसा, सिर्फ पैसा, सिर्फ पैसा। इन्होंने साबित किया उस चीज को।
अब्दुल्ला पाँच घंटे कॉल करता रहा, कहने लगा वज्जी उनको पता चल जाएगा कि तुमने बोला होगा। मैंने कहा बिल्कुल यार, मैं इस तरह बेवकूफ़ आदमी नहीं हूँ, मैं ऐलान जंग करने से पहले लोगों को सुलह का पैगाम भेजता हूँ। बिल्कुल बोलो उन्हें, जैसे वो कहेंगे वैसे कर लेंगे। पाँच घंटे कॉल करता रहा है वो इनको, बकौल उसके अब वो जाने और कमांडर साहब जाने, ये आपस में बैठेंगे। रब नवाज साहब ने क्या किया, एक मैसेज तो मैंने खुद उनको भेजा ही भेजा था कि जैसा आप कहेंगे वैसा कर लेंगे। तो इसका मतलब ये कि वो भी पूरी दुनिया की इन्वेस्टमेंट डबोने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। तो मेरा क्या डूबेगा, मेरे दो करोड़ रुपए डूबेंगे, यही बात है। बाकी इस वीडियो को देख के अब आपको समझ में आ जाएगा कि हम तसादुम नहीं चाहते। ये तो खुद अल्लाह ताला ने हमें इस सदी में पैदा किया कि इस बिल्डर को जिससे पूरी CommanderCity परेशान है, वो हर किसी को एक नया रूल बताता है, तो भाई इस पे मुसल्लत हो जाओ, बाखुदा ये मिन जानिब अल्लाह है। मैंने तो कमांडर हाइट्स वालों को बोला कि कमांडर साहब के बारे में, यानी ये जंग जदल के दौरान मैंने बताया है उनको कि भाई मैं उन्हीं का इंसान हूं, मैं उसी तरफ की पार्टी का बंदा हूं, मेरे सामने ये मत बताओ कि उन्होंने अदालत में आके माफी मांग ली और ये सब बेकार की बातें होती है। कमांडर वकील कर लो, मैंने कहा वकील पैसे तुमसे लेगा, वो होता बिल्डर का है। तो ये वो चीज़ें थी जो मुझे ज़रूरी थी उन तमाम लोगों को बताना कि भाई आप अपनी तमाम चीज़ें, अपनी आज़ादी, जमहूरियत सल्ब करवा लेते हैं इस तरह के बिल्डर के साथ जो दस साल बहुत अच्छा होगा, दस साल बाद अगर पोजीशन मिलनी है चुपचाप रहो। बट हाँ, इन्हें ये बता दो कि सर बिजली आपने मीटर कब लगवा देंगे, आप अपना वाला दें, आप हेस्को का मीटर इसलिए लगवा दें कि आपकी हर नमाज में हमें आपकी दुआ करनी पड़ती है ज़िंदगी की, हम चाहते हैं आपकी ज़िंदगी लंबी हो, बट आबे हयात पी के तो कोई भी नहीं आया। जिस दिन आप नहीं है तो ये जनरेटर आपके दामाद, आपका बेटा, आपकी बेटी, आपके बाद कोई मैनेज नहीं कर सकता इस चीज़ को। आप हमारे लिए ज़रूरी हैं, बट काइंडली बिजली आएगी उस पर नहीं आएगी, मीटर लगा होना चाहिए, आप मैनेज करें, आपकी बिजली लेंगे, वो दो ढाई सौ तीन सौ मीटर ऑफ रहने दें। बट जिस दिन बिजली आप खुदा ना खास्ता, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे, बट आबे हयात किसी ने नहीं पिया, खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता कोई बात हो जाती है, क्योंकि आपका तो पता ही नहीं चल रहा है, आपके अपर चैम्बर में ये आपको लगा है ऐसा, वो अल्लाह ताला ने इसलिए मुझे भेजा कि जाओ इन साहब को बताओ कि रियलिटी क्या है और आप कहाँ चल रहे हैं, और आप उसी रास्ते पे चले जा रहे हैं, आपको पता ही नहीं है। तो अब्दुल्ला साहब ने उन्हें मैसेजेस किए, उन्हें कॉलें की, मेरा नाम नहीं आए, मेरा फला नहीं आए। अब्दुल्ला ये चीज़ें बहुत पीछे रह गई हैं, यहाँ पे करोड़ों अरबों रुपए लोगों के डूबने पे चले आए हैं। तो तुम्हें ये बात बतानी होगी कि तुमने उनको कॉल करके बताया या नहीं किया, रब नवाज साहब को बतानी होगी।
ये समझना होगा आपको, क्योंकि आगे चीजें और टफ से टफ से टफ। और हमारे वालिद से मिलने के बाद तो क्योंकि वो लोगों को बताते हैं हम शरीफ लोग हैं, और वो जानने वालों को गालियां दे देते हैं, आपको उन्होंने गालियां नहीं दी तो आप ब्लास्ट हो गए कि उन्होंने तो बोला ये, उन्होंने तो बोला वो। अस्सी साल के बुड्ढे को उठा लोगे तो वो क्या बोलेगा यार आपको, क्या बोलेगा कमांडर साहब? भाई CommanderCity आज भी ग्रीनरी के हिसाब से बेस्ट है, बट हाँ आगे का जब तक रास्ता नहीं निकल जाता, we need commander. Commander साहब ने पोजीशन दी है, बाकी सोसाइटीज की पोजीशन कभी भी नहीं होगी, क्योंकि ये जितनी चीजें CommanderCity में आप देख रहे हैं वो सब आर्टिफिशियल हैं। पानी भी आर्टिफिशियल है, बिजली भी आर्टिफिशियल है, गैस भी आर्टिफिशियल है। तो फिर CommanderCity की लीज देख के हमें प्रॉब्लम होना चाहिए, क्योंकि CommanderCity jamshoro के अंदर आने की वजह से वहां बिजली कभी भी नहीं आ सकती। तो कमांडर साहब हमारे लिए जरूरी हैं, बट कमांडर साहब का विजन सिर्फ इस पे खड़ा हुआ है कि मैं लोगों को बुलाऊं, बोलूं आके रह लो, उनको ग्यारह महीने बारह महीने की जॉब दे दूं, बारह महीने के बाद मैं उसको निकाल दूं क्योंकि वो ऑलरेडी सेटल हो चुका होगा, दूसरे को ले आऊं, चौथे को ले आऊं, पांचवें को ले आऊं। तो ये जॉब देने वाला काम भी बंद करना पड़ेगा। आप बिल्डर हैं, आपका काम लोगों को जॉब देना नहीं है, आपका काम लोगों को खाना देना नहीं है। आप सैलानी को दे दें। वो उस वक्त मुझे लगा था कि यार कितना अच्छा आदमी है कि उन्होंने बताया कि मुझे को सैलानी वाले कहने लगे आप खाने का इंतजाम हमें दे दें, हमने उसको नहीं दिया। सर गलत किया आपने, आपका काम नहीं है खाना देना, आप सैलानी को दे दें। फिर एक टाइम पे बात उठी थी कि जी बहरिया वाला आपसे चीज़ मांग रहा है, सर आप उसको मतलब अगर आपसे नहीं संभल सकती ना चीज़, आप बहरिया को दे दें। फिर आपको अगर बैन लगाने का दिल कर रहा है किसी पे, मैं कहता हूँ पूरी CommanderCity पे बैन लगा दें, बट आप जो करंट प्राइस आपके प्रिंटेड पेपर पे होती है उसका बीस परसेंट आप काट कर उसको अमाउंट वापस करें। आप इस तरह के पंगे ले लेकर कि जी मैं शराब बंद करूंगा, मैं चर्च बंद करूंगा, मैं लेस्बियन बंद करूंगा, मैं गे बंद करूंगा, मैं हिंदुइज्म बंद करूंगा, मैं ईसाइयत को बंद करूंगा, मैं इस्माइली बंद करूंगा, शिया, मतलब आप कौन है यार? आप बिल्डर है, बिल्डर बनो भाई। बकरी पालूंगा मैं, फिर अरबपति बन जाऊंगा, मैं गायें पालूंगा, ये आपका स्टाफ कहता है आपको। सर ये दोस्तों की तरह मैंने आपको इसलिए समझाया, ये आपका स्टाफ आपके पीछे बात करके बताता है सबको कि ये अब पांच हजार भैंसों की बात कर रहे हैं, अब गायें ले आए हैं, बकरी ले आए हैं, क्या बिल्डर आपने कहीं देखा है? ये मुझे आपका, उसको भी हम प्रोटेक्ट कर रहे होते थे आपको, बट वो सही है, मैं गलत हूं, बट आप भी गलत हैं सर। थोड़ा सा जागेंगे, थोड़ा सा बेहतरी लाएंगे, लोगों की पर्सनल लाइफ में इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, जिसको रखना है उसको रखेंगे, जिसको बैन करना है उसको पैसे देके रवाना करेंगे, जिससे माफी मंगवानी है वो कमांडर राइट्स वाले कहते हैं हमने माफिया मंगवा ली, किससे माफी मांगनी है मुझे बताओ।
ज़मा पख्तूनियम, मुझे मतलब जी पठान को आपने दो टके का बोल दिया, मेरे आप गार्ड से आके मिलोगे, आप वो बताएगा यार तो हमें सेब काट काट के देता है। पठान जो गार्ड मुझे बोले डेढ़ घंटे के सफ़र के बाद वापस चले जाओ, आप तो गोली मार देते हो उसको, मैंने सिर्फ गाली दी है। अल्लाह के बंदों, CommanderCity में जिनके पैसे लगे हुए उन सब ने मुझे, आपका पैसा क्या लगा हुआ है यार, आपकी बात हकीकत वही है कि आपकी पेंशन होती क्या है, पैसा तो हमारा लगा हुआ है, आप समझ ही नहीं रहे बात को। तो भाई ये जितने लोग मुझे बाद में कोई चांडियो लिख रहा होता है, कोई फलां बता रहा होता है, कोई फलां कॉल कर रहा होता है, मैंने कॉल पे बता दिया माफ़ी किससे मांगनी है। अच्छा निकालना है निकालोगे तो पैसे देके निकालोगे, नहीं पैसे नहीं दूंगा, बिल्कुल मेरे अब्बा की तरह वो बिल्कुल सूद खा के जो है ना, पता नहीं आपने भी कौन सा मतलब हराम माल खा लिया मेरे अब्बा की तरह कि वो पैसा नहीं निकलता उनके जेब से। तो आपका भी वही है, पैसे नहीं दूंगा मैं, बस मैं तुम्हें वैसे बाहर रखूंगा। पैसे कैसे बाहर रख लूं, बैंक में पैसे दिए हैं। अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बंदे, अल्लाह को मानोगे, अल्लाह को पहचानोगे। अच्छा हमने मतलब मैं क्योंकि साफ से अल्फाज मैंने जुम्मे की नमाज तो एक दो बार पढ़ी है, मैंने आपको अगर मस्जिद में नहीं देखा ये मेरा काम नहीं है कि आप नमाज पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो। आप यहाँ पे लोगों की पर्सनल लाइफ में इंटरफेरेंस करने लग गए हो। कौन नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता, कौन क्या रिलीजन फॉलो करता है क्या नहीं करता, कौन कुत्ता पालता है, कौन बकरी पालता है, कौन मछली पालता है, कौन मुर्गी पालता है। अरे मुर्गी पालने वाले को मुर्गी पालने दो यार, वो बेचारा भी साला मेरे कान पका दिए मुर्गी पाल पाल के कि मुर्गी पालने में मेरे अब्बा भी जी मुर्गी, अबे भाई मुर्गी है यार, वो अल्लाह की मखलूक है जी, कुत्ता यहाँ नहीं आएगा। अबे भाई कुत्ता है, कुत्ते आएगा यार, कुत्ता मतलब क्या मतलब है, कुत्ते वाला कुत्ता लेके घूमेगा, मुर्गी वाला मुर्गी लेके घूमेगा, बकरी वाला बकरी लेके घूमेगा। आपने सोसाइटी बनाई है, नहीं हमारी बायलॉज है, हमारी बड़ी स्ट्रिक्ट किस्म की बायलॉज हैं। सर बायलॉज आपकी उस वक्त कहाँ चली जाती हैं जब आपके ऑफिस में आप लोग एक कुत्ता लेके कस्टमर के सामने बैठे हुए होते हो, बायलॉज बायलॉज कर रहे हो। अल्लाह को मानो, मेरी तरह के मुश्किल से पंद्रह बीस लोग मिल जाएंगे, वो आप लोगों को इतना प्यारा कर देंगे, इतना प्यारा कर देंगे कि मैं कहूं कि आप लोगों की मिसालें दी जाएंगी बिल्डर्स दुनिया में कि अगर कोई सोफिस्टिकेटेड तरीन बिल्डर फैमिली है तो that is commander family. But मजबूरी है कि आप मतलब जरूरी है कि हम लोगों से ही आप ट्रेनिंग लो, हमसे क्यों ट्रेनिंग लोगे? आशिक से ट्रेनिंग नहीं ली जाती। तो ये लैला मजनू वाले केस को आपने बिगाड़ा। आज भी हम पसंद नहीं है, बैन लगाना है, भाई आप लगाओगे, पैसा रखोगे, वीडियोस डिलीट करेंगे, हम अपने रास्ते जाएंगे, आप अपने रास्ते जाओगे। बट नहीं, पैसा मैं तुम्हारा लगाऊंगा, अब मैं तुम्हें बताऊंगा मैं यहां गरीब को रखूंगा। भाई मैं पांच परसेंट ज़कात देता हूं, मुझे आपका क्या करना। आपने बेवाओं को उनके नाम पे मकान दिए हैं, ये आपके ऊपर सवाल एक और आ गया है। कारोबार करने के बाद आप अगले को निकाल देते हैं, दुकान उसको वो वाली बेचते नहीं है जो ज़्यादा फायदेमंद होती है, सवाल आप पर आ गया।
बहुत सवाल आते हैं लोगों के, बहुत सवाल आते हैं लोगों के, आप जवाबात नहीं दे पाएंगे। इसीलिए आप मीटर लगाने की तैयारी करें। jamshoro के मीटर हो, जिसकी बिजली आनी है उसको आने दें, बिजली आप देते रहिएगा। We will not do anything. आप ही से मैनेज करवाएंगे, आप ही को रखेंगे, आप ही रहेंगे, आप ही बिल्डर बनेंगे, आप ही यूनियन संभालेंगे, आप ही सब कुछ करेंगे। बट रेजिडेंट से बदतमीजी कोई मुलाजिम करेगा तो रेजिडेंट उस पर एक्शन लेगा। रेजिडेंट डेढ़ घंटे की सवारी करके गेट पर आएगा और रातों रात आपने गजनी स्टाइल में एक रूल बना लिया होगा, रेजिडेंट उस पर एक्शन लेगा। किसी रेजिडेंट को चौकीदार बना के, इंचार्ज बना के, फला बना के, मैनेजर बना के खड़ा नहीं किया जाएगा। न्यूट्रल सिक्योरिटी रखवाई है ना उन लोगों ने, कमांडर हाइट्स वाले बेवकूफों ने। <coughs> सिक्योरिटी सर बहुत टफ करें, एक बार करें, रूल बहुत टफ करें, बट ये वाला काम मत करें कि जी अब एफआईआर मुझ पे कट गई है तो अब वो रूल मैंने हटा दिया है क्रिमिनल वाला। अगर क्रिमिनल्स को हटाना है तो आप पे भी एफआईआर कट गई है। आपने नारे मार दिए जी, जिसके पीछे वर्दी है वो आपने नारे लगवा दिए, दुनिया कहती है मैंने एफआईआर देखी नहीं है, बट दुनिया कहती है आपने अपने ऊपर एफआईआर कटवा ली। बट वो क्लॉज मैंने देखी है चार साल पहले जिसमें लिखा हुआ था क्रिमिनल केसेस नहीं होने चाहिए। आज आप पे क्रिमिनल केस हो गया तो आपने वो क्लॉज हटा दी। Sir make one rule for everyone. एक बार बैठें, सबको बिठाएं, सबसे बोलें, खुल के बताओ कि इस रूल पे किसी को प्रॉब्लम है, सबके दस्तखत लें। अच्छा मुझे निकालना निकालो, मुझे क्या करना, मतलब मैं क्या करूंगा, निकालना निकालो, पैसे देंगे। अदरवाइज जब आप कहते हो, जैसे उसने बोला मुझे कि भाई वापस चले जाओ, तो मैंने गालियां ही देनी थी डेढ़ घंटे के बाद। आप जिस दिन आए और आपके पास कार्ड ना हो, ये अब्दुल्ला साहब का केस है कि अब्दुल्ला साहब साथ में गए हैं किसी के और वापसी में उनके पास कार्ड नहीं है, वो कह रहे हैं मैं जी रोड पे सो जाऊंगा। तो आपको पास जिस दिन कार्ड ना हो, आपकी गाड़ी को रोका जाए, तो rules will be same for everyone. बाकी हमने बैन कर दिया है, अभी हम सिर्फ CommanderCity को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, सिखा रहे हैं, बता रहे हैं। अदरवाइज तो आपको ये बताने की क्या ज़रूरत थी कि ये jamshoro में, आपको तो बताना चाहिए कि बहरिया टाउन टू भी jamshoro में है, पाम ड्रीम भी jamshoro में है, अलकाइम भी jamshoro में है, अलमक्का भी jamshoro में है, अलमदीना भी jamshoro में है, ये तो सब jamshoro में है। बट पोजेशन सिर्फ आपने दी है, इसलिए मैंने ये लिया था। मुझे ये नहीं पता था कि क्या jamshoro है क्या नहीं, मुझे आज भी फर्क नहीं पड़ता, पर्सनली मुझे नहीं फर्क पड़ता। ये ये फार्म हाउसेस की ज़मीन है, ये फार्म हाउस है मेरे लिए, ये कोई रहने के लिए जगह नहीं है। This is best for farm house. But वो बेस्ट फार्म हाउस के लिए तब होगा जब आप अगले को रहने देंगे। अगर आप अगले को रहने ही नहीं देंगे कमांडर साहब, और रात को बैठे बैठे एक रूल बनाएंगे, सुबह पब्लिश कर देंगे। तो ये अब लोग मैं समझ गए होंगे कि भाई ये मोहब्बत से, लैला मजनू से जंगो जदल का माहौल कमांडर साहब की इमेच्योरिटी ने बनाया। वो चाहते इस चीज़ को रिजॉल्व कर सकते थे, अब्दुल्ला चाहता वो रिजॉल्व कर सकता था, रब नवाज साहब चाहते वो रिजॉल्व कर सकते थे, बट नहीं। इवन गार्ड चाहते तो वो रिजॉल्व कर सकते थे, बट नहीं। हर किसी ने CommanderCity को बर्बाद करने की ठान ली और अल्लाह पाक ने फिर हमें कहा कि भाई जाओ इन सबको लेसन दो, कमांडर साहब को एक बेहतरीन बिल्डर बनाओ कि उसके बाद जब वो बिल्डर बन के दुनिया के सामने दस साल बाद आए तो दुनिया कहे ये है कमांडर फैमिली, मुझे इस सदी में पैदा किया गया, ये मेरा कसूर है, आप इस सदी में पैदा हुए, ये आपका प्रॉब्लम है, ये आपका कसूर है, आप पहले पैदा हो जाते। आज भी आप कभी कमेंट्स तो पढ़ें, उस बाइक के नीचे कमेंट्स तो पढ़ें कि दुनिया कह रही है बदतमीज़ है, बदतमीज़ है, बदतमीज़ है। आप खड़े हुए हैं कि नहीं मेरी सिक्योरिटी सही है, मेरी सिक्योरिटी सही है, मेरी सिक्योरिटी सही है, मेरी इन्वेस्टमेंट बर्बाद कर रहे हो। करो करो, क्या होगा, कर दो। और बाकी रही बात यह कि भाई आप में मैंने प्रॉब्लम ये देखा कि इंटरफेरेंस इन अदर लाइफ बहुत ज़्यादा है, जिसमें आपने बताया कि भाई इसके बाप ने बड़ी अजीब अजीब सी लैंग्वेज यूज़ की। मैं वो लैंग्वेज यूज़ नहीं करना चाह रहा, मैं नहीं करना चाह रहा। मेरे वालिद दो शादियां की हैं, आठ औलादें हैं, मैं सबसे छोटी हूँ। वो बाइक भरी हुई थी सामान से जो उनके लिए आई, जिसमें आपने बताया कि ना खल्क और बद किरदार बद अखलाक। पाँच परसेंट ज़कात देता हूँ, जिस दिन आपने पाँच परसेंट ज़कात हर अमाउंट की जो आपके अकाउंट पे गिरता है मेरी तरह ऑन अकाउंट one zero two eight zero one zero three two nine two four double three Meezan, Abdullah को कहेंगे वो निकाल देगा। यहाँ अमाउंट गिरता है, वहाँ पाँच परसेंट ज़कात जाती है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। जिस दिन आपने साबित कर दिया कि यार ये बंगले की पेमेंट गिरी थी, ये मैंने पाँच परसेंट ज़कात दी थी ऑन अकाउंट, मैं बंगले माफ़ कर दूं। आप क्या ड्रामे बाजियाँ कर रहे हैं? आपको सिर्फ पैसा चाहिए, सिर्फ पैसा चाहिए। उसके लिए आपने इतनी बड़ी कहानी बनाई हुई है, रब का प्रोजेक्ट है, ये है वो है। लोग बेवकूफ़ बन रहे होते हैं। मैं जब मैंने बंगला लिया मुझे मालूम था इस बंगले में कोई नहीं रह रहा, बाहर साइकिलें वाइकलें रख के, आपने चप्पलें वप्पलें रख के। कमांडर साहब सबको सब पता चलता है, कोई बेवकूफ़ नहीं है। बट कुछ लोग हमारी तरह आंखें बंद करके।